हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके? आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPCET entrance exam date के बारे में, b pharma entrance exam की डेट के बारे में, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस या फिर बोल सकते हो आप कमेंट्स आते रहते हैं और टेलीग्राम पे भी बहुत ज़्यादा डीएम आते रहते हैं कि भैया ये एंट्रेंस एग्ज़ाम की डेट कब होगी, कब तक होंगे पेपर। तो इसी सब चीज़ों के बारे में बात करिए इस वीडियो में। और साथ में इस वीडियो में हमने बात करी कि अगर आप private college में एडमिशन लेना चाहते हो किसी भी, तो वहाँ पे डायरेक्टली एडमिशन लेने के लिए प्रोसीजर क्या होता है और क्या एडमिशन लेने के बाद जो फ़ीस लगती है, काउंसलिंग से जो फ़ीस लगती है और फिर जो डायरेक्टली एडमिशन लेने की फ़ीस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है या दोनों की फ़ीस में फ़र्क होता है, किसकी फ़ीस ज़्यादा लगती है किसकी कम लगती है। तो इन्हीं सब चीज़ों के बारे में बात करिए इस वीडियो में, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एंट्रेंस एग्ज़ाम की डेट के बारे में। तो जैसा कि आपको पता है अगस्त चल रहा है, अगस्त हो चुका है और अभी भी कोई भी अनाउंसमेंट नहीं करी गई, ना तो एनटीए की तरफ से ना तो एकेटीयू की तरफ से। और अभी भी एडमिट कार्ड के लिए भी कोई भी ऐसा अनाउंसमेंट नहीं आया, ना फिर एडमिट कार्ड आया है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये सब होने में लगभग एक महीने का या पंद्रह बीस दिन का टाइम और लगेगा। तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो या प्रिडिक्ट कर सकते हो कि जो आपकी एंट्रेंस एग्ज़ाम की डेट है वो सितंबर की फर्स्ट वीक से सितंबर की सेकेंड वीक में ही एंट्रेंस एग्ज़ाम होंगे आपके। तो इससे आपको पता चल जाना चाहिए कि आपके पास एक महीने का टाइम और बच रहा है और आप अपनी तैयारी और अच्छे से कर रहे हो और जो पॉसिबिलिटी है हंड्रेड परसेंट हो गई है कि अब सितंबर में ही एग्ज़ाम्स होंगे आपके। अभी बात कर लेते हैं, अगर आप private college में एडमिशन लेना चाहते हो तो आपको करना क्या होगा कि आपको जिस भी कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है वो कैसा भी कॉलेज हो, बहुत अच्छा कॉलेज हो या आपकी आपके घर के पास भी कोई ऐसा कॉलेज हो जहाँ पे आप एडमिशन लेना चाहते हो, बस वो ए के टी यू के अंडर में आना चाहिए। वहाँ पे आप एडमिशन लेने के लिए डायरेक्टली बात कर सकते हो, डायरेक्टली अप्रोच कर सकते हो उस कॉलेज को और वहाँ पर जाकर आप एडमिशन ले सकते हो। ऐसा कर अभी भी अगर आप अभी एंट्रेंस एग्ज़ाम से पहले अभी ऐसा करोगे तो आपको एडमिशन थोड़ा ईजिली मिल जाएगा। बट अगर आप काउंसलिंग के बाद जाओगे, एंट्रेंस एग्ज़ाम के डेट के बाद जाओगे, एंट्रेंस एग्ज़ाम हो चुके होंगे उसके बाद जाओगे, तब थोड़ा मुश्किल हो जाएगा आपको एडमिशन मिलना। और जो फीस होती है फर्स्ट ईयर में, आपको फर्स्ट ईयर में दस या बारह हज़ार की मैक्स टू मैक्स डिफरेंस देखने को मिल सकता है, जो काउंसलिंग से होते हैं या फिर डायरेक्टली एडमिशन लेने में, दोनों में दस बारह हज़ार का डिफरेंस दिखेगा। बहुत सारे कॉलेजेस में ये डिफरेंस भी नहीं दिखता, बट कुछ कॉलेजेस में हो जाता है ऐसा कुछ एडिशनल चार्जेस की वजह से। बट उसके बाद जो सेकेंड ईयर से जो सारी फ़ीस होती है फर्स्ट ईयर की और आपकी काउंसलिंग वालों की और जो डायरेक्टली एडमिशन लेते हैं उनकी सबकी फ़ीस सेम ही होती है। तो फ़ीस का कोई इशू नहीं है। अगर आप डायरेक्टली एडमिशन लेते हो या फिर काउंसलिंग से लेते हो तो आपकी फ़ीस दोनों में सेम ही लगती है और आप स्कॉलरशिप के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। तो होपफुली ये वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत हेल्पफुल रही हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं वीडियो कैसी लगी। कोई भी क्वेरी रहती है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर कर वहाँ पे हमसे पूछ सकते हो और किसी भी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना हो तो आप हमें insta पे पर्सनली डीएम कर सकते हो। Thank you.